कोटा में आज क्या कुछ हुआ आप देखिए हमारे साथ। माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा एससी एसटी वर्गों के आरक्षण संबंधी निर्णय को लेकर 21 अगस्त को सांकेतिक भारत बंद के आह्वान को शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कराने को लेकर जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में व्यापार महासंघ एवं अनुसूचित जाति जनजाति आरक्षण बचाओ संयुक्त संघर्ष समिति के बीच बैठक आयोजित की गई। बैठक में व्यापार महासंघ ने भारत बंद के आह्वान का समर्थन करते हुए अपराह्न तीन बजे तक प्रतिष्ठान बंद रखने पर सहमति जताई। वहीं संयुक्त संघर्ष समिति की ओर से विश्वास दिलाया गया कि आपातकालीन एवं आवश्यक सेवाओं को प्रभावित नहीं होने दिया जाएगा। विरोध प्रदर्शन सकारात्मक एवं शांतिपूर्ण तरीके से किया जाएगा। बैठक में जिला कलेक्टर डॉक्टर रविंद्र गोस्वामी ने अपील की कि कोटा के सौहार्द की परंपरा को कायम रखते हुए कानून एवं व्यवस्था का विशेष ध्यान रखा जाए। बंद के आह्वान में शामिल विभिन्न संगठन संभागियों तक ये संदेश पहुंचाएँ कि कानून व्यवस्था की पालना करते हुए सकारात्मक और शांतिपूर्ण तरीके से रैली निकाली जाए। संगठन ये ज़िम्मेदारी भी ले कि किसी भी तरह की अवांछित गतिविधि इस दौरान नहीं होने पाए। आमजन को असुविधा न हो, कोई भी अनाधिकृत व्यक्ति जुलूस में शामिल न हो पाए। संगठन अपने स्तर पर यह भी संदेश दे कि रैली में शामिल होने के लिए ओवरलोडेड वाहनों का उपयोग नहीं किया जाए। वाहनों की छतों पर बैठकर या अत्यधिक तेज गति से वाहन चलाते हुए इसमें शामिल होने की चेष्टा नहीं की जाए। पुलिस अधीक्षक शहर डा. अमृता दुहन ने कहा कि राज्य सरकार से प्राप्त गाइडलाइन की पालना सुनिश्चित करते हुए जुलूस, रैली इत्यादि का आयोजन शांतिपूर्ण तरीके से किया जाए। रैली संबंधी सभी व्यवस्थाओं की जानकारी संभागियों को दी जाए ताकि कोई भ्रांति या अफवाह की स्थिति न बने। सोशल मीडिया पर विशेष निगरानी रखते हुए गलत एवं भ्रामक सूचनाओं का त्वरित एवं सही संप्रेषण किया जाए। उन्होंने अपील की जबरन किसी के प्रतिष्ठान बंद नहीं कराए जाएँ, कहीं भी टकराव या तनाव की स्थिति नहीं बननी चाहिए। निश्चित समय एवं रूट तय कर उसकी एकरूपता से पालना सुनिश्चित कराई जाए। उन्होंने ये भी अपील की कि देश के अन्य किसी हिस्से में हुई किसी भी घटना की प्रतिक्रिया कोटा में नहीं हो, ये भी ध्यान रखा जाए। उप महापौर कोटा दक्षिण पवन मीना ने कहा कि अनुसूचित जाति जनजाति आरक्षण बचाओ संयुक्त संघर्ष समिति की ओर से किया जाने वाला यह विरोध प्रदर्शन शांतिपूर्ण तरीके से किया जाएगा। महाराव उमेद सिंह स्टेडियम में एकत्रित होकर यहां से अग्रसेन चौराहा, नयापुरा होते हुए कलेक्टरेट पर पहुंचकर ज्ञापन दिया जाएगा। इसमें आमजन को कोई परेशानी नहीं आने दी जाएगी। चिकित्सा, स्वास्थ्य, परिवहन, शिक्षा, बैंकिंग, पेट्रोल पंप एवं दैनिक जरूरतों से जुड़े कार्यों को बाधित नहीं होने दिया जाएगा। संभागियों से सकारात्मक रहने और कानून व्यवस्था बनाए रखते हुए अपनी बात रखने की अपील की गई है। व्यापार महासंघ के अध्यक्ष क्रांति जैन, महासचिव अशोक माहेश्वरी एवं सचिव यश मालवीय ने कहा कि व्यापार महासंघ ने भारत बंद के आह्वान को समर्थन देते हुए अपराह्न तीन बजे तक स्वेच्छा से प्रतिष्ठान बंद रखने का निर्णय लिया है।
उन्होंने अपील की कि यदि कोई प्रतिष्ठान इस अवधि में खुला पाया जाए तो उसे जबरन बंद नहीं करवाया जाए, बल्कि आपसी समन्वय से आवश्यक कदम उठाए जाएं। अतिरिक्त जिला कलेक्टर शहर गजेंद्र सिंह ने कहा कि आपसी समन्वय के साथ सभी स्थितियों पर बारीकी से नजर रखते हुए शांतिपूर्ण तरीके से रैली संपन्न की जाए। असामाजिक तत्वों पर कड़ी नजर रखी जाए। किसी भी तरह की समस्या आने पर उनसे संपर्क कर लिया जाए। बैठक में अजाजजा आरक्षण बचाओ संयुक्त संघर्ष समिति के पदाधिकारी मौजूद रहे। क्रिकेट खेलते समय कट लगने से 16 साल के युवक की मौत हो गई। घटना नांता थाना क्षेत्र स्थित पार्श्वनाथ अपार्टमेंट की है। बताया जा रहा है अपार्टमेंट में कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे। खेलते समय गेंद बिजली की हाईटेंशन लाइन के जॉइंट के पास चली गई। युवक गेंद को लेने हाईटेंशन लाइन जॉइंट के पास चला गया। झुककर गेंद उठाते समय उसका सिर वायर के टच हो गया। युवक मौके पर ही झुलस गया। परिजनों ने बिजली कंपनी के ईडीएल व सोसाइटी पर लापरवाही बरतने के आरोप लगाते हुए पुलिस को शिकायत है। मृतक विशु उर्फ कालू बैरवा सोलह मूल रूप से निमोदा हरिसिंह का रहने वाला था। पिछले दो साल अपने परिजनों के साथ पार्श्वनाथ अपार्टमेंट के ई ब्लॉक में किराए से रह रहा था। नौवीं कक्षा में पढ़ता था। पिता मिनरल वाटर कंपनी में मजदूरी करते हैं। पिता हंसराज ने बताया कि विशु दोपहर में अपार्टमेंट में दोस्तों के साथ क्रिकेट खेल रहा था। खेलते समय बॉल गेट नंबर तीन के पास चली गई। वहां हाईटेंशन लाइन का जॉइंट था। विशु नीचे झुककर बेट से गेंद निकाल कर रहा था। उसी दौरान उसका सिर वायर के टच हो गया। मौके पर झुलस गया। धमाके की आवाज सुनकर लोग मौके पर आए। विशु बिजली के तार के नीचे पड़ा हुआ था, बेड भी झुलसा हुआ था। सोसाइटी के लोगों ने फोन कर इसकी जानकारी दी। सूचना के एक घंटे बाद तक केईडीएल के कर्मचारी मौके नहीं आए। हंसराज ने कहा कि जिस जगह हादसा हुआ वहां हाईटेंशन लाइन का जॉइंट है, जिसे दीवार के पास लोहे की जालियों से बांध रखा है। इस जगह को कवर भी नहीं रखा, न ही गेट या जाली लगा रखी। ये केईडीएल व सोसाइटी की लापरवाही है। यहाँ खुले में तार छोड़ रखे हैं। नांता थाना एसएचओ नवल किशोर शर्मा ने बताया कि घटना दोपहर साढ़े बारह से एक बजे के बीच की है। युवक क्रिकेट खेल रहा था, गेंद लेने साइड में गया था, वहां बिजली के तार खुले थे। कट की चपेट में आने से युवक की मौत हो गई। परिजनों ने लापरवाही की शिकायत दी है। कानून सम्मत कार्रवाई की जाएगी।
इस रात की सुबह नहीं होती जब तक हाथ में उसकी गर्माहट नहीं होती। चाय का प्याला अखबार साथ पुराना है, मिट्टी से जोड़ता है। खबरों की खुशबू से सारा घर महकता है, हर रंग में ढला कहानियों से किस्सों तक ले जाता है बेरोक टोक देश के हर हिस्से तक। ये हकीकत का आईना है, ख्वाबों को सच करके दिखाता है। Dainik Navajyoti आपके लिए, आपके साथ।
ये थे आज के मुख्य समाचार। विस्तार से जानने के लिए पढ़ते रहिए Dainik Navajyoti. Dainik Navajyoti के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकॉन दबाएं।